क्या आपको पता है कि एक बार एक सिगनल के जरीए एलियंस ने धर्ती के लोगों से संपर्क करने की कोशिश की थी 15 अगस्त साल 1977 में रात के तकरीबन 11 बच के 16 मिनट पर बिग एर रेडियो टेलिसकोप ने अंत्रिक्ष से एक अजीब सा सिगनल कैप्चर किया जो तकरीबन 72 सेकेंड्स तक चला और इसने सबको ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि क्या सच में इस दुनिया में एलियंस है और अगर है भी तो क्या वो हमसे बात करना चाहते हैं ये सिगनल फ्रिक्वेंसी 6EQUJ5 अब तक की सबसे हाइस्ट कैप्चर्ड फ्रिक्वेंसी थी जिसको देखने के बाद साइंटिस्ट जेरी एहमन ने प्रिंट आउट पेपर पे वाव लिख दिया जिसके बाद से लोग इसको वाव सिगनल के नाम से जानने लगे वैग्यानिकों को पहले लगा कि ये सिगनल सेजिटेरियस से आ रहा है पर बाद में पता चला कि ये सिगनल सूरज के आकार वाले एक तारे से आ रहा था इस इंसिडेंट के बाल वैग्यानिकों ने दोबारा उसी स्टार से कई बार कम्यूनिकेट करने की कोशिश की पर हर बार वो नाकाम रहे